Hello प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट मैथ्स के वीक नंबर 25 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है मेजरमेंट। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1 है टिक the thicker object. बच्चों यहाँ पर उस ऑब्जेक्ट पर सही का निशान लगाना है जो कि भारी है। तो बच्चों यहाँ पर बुक्स हैं, तो इनमें बच्चों कौन से नंबर की बुक जो है वो भारी है? फर्स्ट नंबर की, तो फर्स्ट पर आप सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर है बच्चों बर्गर, तो बर्गर में बच्चों कौन सा जो है भारी है? तो सेकंड नंबर का, तो सेकंड पर आप सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट में बच्चों यहाँ पर मोमबत्ती है, तो इनमें से कौन सी मोमबत्ती भारी है? It means मोटी है, तो बच्चों मोटी कौन सी है? तो बच्चों मोटी है इसमें फर्स्ट नंबर की, इस पर आप सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट में बच्चों यहाँ पर बॉटल है, तो इन दोनों में कौन सी बोतल जो है मोटी है? नंबर 1 की, तो बच्चों 1 पर आप सही का निशान लगाएंगे। अब है बच्चों question number 2, put a tick right mark on thickest and cross on the thinnest object. बच्चों जो वस्तु यहाँ पर मोटी है उस पर आपको राइट मार्क करना है और जो पतली है उस पर क्रॉस मार्क करना है। 1 is done for you, एक आपके लिए यहाँ पर किया गया है। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे जैसे कि यहाँ पर हॉट एयर बलून है, तो इनमें जो मोटा है वो कौन सा है? सेकंड नंबर का, तो इस पर सही का निशान लगाया गया है। और जो बच्चों पतला है, थिन है, वो कौन सा है? थर्ड नंबर का, तो इस पर क्रॉस का निशान लगाया गया है। तो बच्चों आप भी इसी तरीके से करेंगे। यहाँ पर बच्चे ट्री हैं, तो इनमें थिक जो है वो कौन सा है? इन तीनों में थिकेस्ट है बच्चों नंबर 1, तो आप इस पर सही का निशान लगाएंगे। थिनेस्ट है बच्चों नंबर सेकंड का, तो आप इस पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर ये रोप है, रस्सी है, तो इनमें मोटी कौन सी है? नंबर थर्ड की, तो इस पर आप सही का निशान लगाएंगे। और थिनेस्ट है, पतली है नंबर फर्स्ट की, तो आप इस पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है यहाँ पर बच्चे पेंसिलें हैं, तो पेंसिल में बच्चों सबसे थिकेस्ट कौन सी है, मोटी कौन सी है? नंबर सेकंड की, तो इस पर राइट मार्क करेंगे। और थिनेस्ट कौन सी है? नंबर फर्स्ट की, तो इस पर आप क्रॉस मार्क करेंगे। अब है बच्चों question number 3, pick tick right mark for the lighter object and cross on the heavier objects in the given box. बच्चों यहाँ पर जो लाइटर ऑब्जेक्ट है, हल्का है, उस पर तो आप सही का निशान लगाएंगे और जो बच्चों हैवी है, भारी है, उस पर आप क्रॉस मार्क करें। तो फर्स्ट में है यहाँ पर लीफ, it means पत्ती है ये, तो बच्चों पत्ती कैसी होती है? लाइट होती है, तो राइट मार्क करेंगे यहाँ। नेक्स्ट में है बच्चों पंख, ये बच्चों किसका पंख है? मोर का, तो ये भी लाइट होता है, हल्का होता है, तो नंबर सेकंड पर भी बच्चों आप सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट पिक्चर में है एलिफेंट, तो बच्चों एलिफेंट जो कैसा होता है? हैवी होता है, भारी, तो नंबर थर्ड पर आप क्रॉस मार्क करेंगे। नेक्स्ट में है बच्चों काइट, काइट मीन्स होती है पतंग, तो बच्चों पतंग कैसी होती है? लाइट होती है, तो आप बच्चों इस पर भी आप सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट में है बच्चों फ्लावर, तो फ्लावर कैसा होता है? लाइट, तो आप इस पर भी सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट में बच्चों क्या है? ये सामान ढोने की लॉरी है, ट्रक कहते हैं जिसे बच्चों, कैसी होती है? ये भारी होती है, तो यहाँ पर आप क्रॉस का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है सोफ़ा, तो बच्चों सोफ़ा कैसा होता है? हैवी होता है, तो यहाँ पर भी आप क्रॉस मार्क करेंगे। नेक्स्ट में है वाटरमेलन, it means तरबूज, तो तरबूज भी बच्चों हैवी होता है, तो यहाँ पर आप क्रॉस मार्क करेंगे। अब है question number 4, draw and colour the lightest object in each part. प्रत्येक पार्ट में जो बच्चों हल्का ऑब्जेक्ट है आप उसे ड्रॉ करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे ए पार्ट, ए में बच्चों क्या क्या है? फ्लावर, ये है बच्चों एलमीरा और ये है लायन। तो इनमें सबसे लाइटेस्ट हल्का कौन सा है? तो बच्चों फूल होता है। तो आप फूल की पिक्चर, इस फ्लावर की पिक्चर ड्रॉ करेंगे और इसमें कलर फिल करेंगे। नेक्स्ट में बच्चों यहाँ पर ये क्या है? ये है किटन, ये लीफ है और ये है ट्री। तो इन तीनों में बच्चों लाइटेस्ट कौन सा है? हल्का बच्चों क्या है? लीफ, पत्ती है। आप इसे ड्रॉ करेंगे और इसमें कलर फिल करेंगे। नेक्स्ट में है बच्चों टेबल, पांडा और बैलून। तो बच्चों सबसे हल्का क्या होता है? बैलून, गुब्बारा। तो आप इसे ड्रॉ करके इसमें कलर फिल करेंगे। नेक्स्ट में है यह है बच्चों कार, पेंसिल एंड सिलेंडर। तो इनमें लाइटेस्ट है पेंसिल, इसकी पिक्चर ड्रॉ करेंगे और इसमें कलर फिल करेंगे। Life skill, measuring the temperature. Identify what thing is shown in the following figure. बच्चों अब उस चीज़ को आपको पहचानना है जो कि दी गई फिगर में दिखाई गई है। सर्कल the correct option, सही ऑप्शन पर आपको सर्कल करना है। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है स्टिक, छड़ी, पाइप या फिर थर्मोमीटर। तो बच्चों पिक्चर में क्या है? ये थर्मोमीटर है, तो आप थर्ड ऑप्शन पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है मैच the following. बच्चों यहाँ पर आपको मैचिंग करनी है। We measure our body temperature in these units. इन इकाइयों के द्वारा हम अपने शरीर के तापमान को मेजर करते हैं, मापते हैं। तो किसके द्वारा? फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में। तो बच्चों ऑप्शन नंबर बी के साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है our normal body temperature is. हमारे जो शरीर का नॉर्मल सामान्य तापमान होता है कितना? तो बच्चों कितना होता है? 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट या फिर 37 डिग्री सेल्सियस। तो इसके साथ मैच करेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.